नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। आप भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, हरि चिंतन, प्रभु चिंतन, प्रभु का सुमिरन, भगवत भजन मानव जीवन के कल्याण का अद्भुत शास्त्र है और शस्त्र भी। ये एक ऐसा साधन है भगवत भजन, जीव जीते जी उस परमानंद, परम सुख और परम शांति और परमेश्वर की प्राप्ति करता है। अब ये हमारे ऊपर निर्भर करता है कि भगवत भजन से हम धन की प्राप्ति चाहते हैं या विपत्ति की, विपत्ति टल जाए ये चाहते हैं, या हम चाहते हैं कि हमारा रोग मिट जाए। तो ये ठीक उसी तरह रहा है कि ब्रह्मास्त्र का प्रयोग मच्छर मारने के लिए किया जाता है। ये बुद्धिमान ही नहीं है और बुद्धिमान व्यक्ति कभी ऐसा करेगा ही नहीं। भगवत भजन हमेशा परमात्मा की भक्ति के लिए करना चाहिए। इस प्राप्ति के लिए प्रभु का सुमिरन अद्भुत रहता है। और जो व्यक्ति अपने इष्ट का सुमिरन करता है, परमात्मा का भजन करता है, परमेश्वर को याद करता है, विपत्ति वैसे ही उसके पास नहीं आती, रोग वैसे ही उसके पास नहीं रहते हैं और धन की कमी उस व्यक्ति के पास कभी नहीं रहती। भजन का तो अपना ही प्रताप है कि भक्त सदा सुखी रहता है। भजन करो, निस्वार्थ भाव से जीवन खुशियों से भरा रहेगा। ओम नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 29 जून 2023 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। आषाढ़ शुक्ल पक्ष की एकादशी, विक्रम संवत 2080, आषाढ़ मास की 15 प्रविष्टि, सक्षम 1945 आषाढ़ 8, तद अनुसार गुरुवार 29 जून 2023 सूर्यकालीन तिथि एकादशी है। तिथि का जो समाप्ति काल है 30 जून सुबह दो बजकर बयालीस मिनट पर। सूर्यकालीन योग सिद्ध योग है। योग का जो समाप्ति काल है 30 जून सुबह तीन बजकर चौवालीस मिनट पर है। सूर्यकालीन करण वणिज करण है। करण का समाप्ति काल दोपहर तीन बजकर छह मिनट, अगला करण वृष्टि होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र स्वाति नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी राहुदेव, नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो सुबह साढ़े चार बजे है। अगला नक्षत्र विशाखा होगा और नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव है। यानी आज चंद्रदेव पूरे दिन बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करेंगे। आज के जो ग्रह योगायोग है, आज चंद्रदेव तुला राशि में, और आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातकालीन लगन मिथुन लगन है, मिथुन राशि में सूर्यदेव और बुधदेव का संचरण है। तुला राशि में चंद्रदेव और केतुदेव, कर्क राशि में मंगलदेव और शुक्रदेव, मेष राशि में बृहस्पति देव और राहु देव, कुंभ राशि में शनिदेव। यह है ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 29 जून 2023 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक रहेगा। अवधि छप्पन मिनट है और ये छप्पन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। आज का लाभ का चौगड़िया दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर नौ मिनट तक, अमृत का चौगड़िया दोपहर दो बजकर नौ मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट तक, शुभ का चौगड़िया शाम पांच बजकर अड़तीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो प्रातः साढ़े सात बजे लेकर नौ बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ऐसी सलाह मेरी और मर्जी आप। यात्रा दक्षिण दिशा की ठीक रहेगी। आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करिएगा, मेरी ओर से कोई बंधन नहीं है। लेकिन जब आज के दिन आप यात्रा के लिए घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम दक्षिण दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों और मित्रों साथियों, उनतीस जून आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। उनतीस जून आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं करें। आज के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सर्वप्रथम पीले वस्त्र धारण करें। तत्पश्चात श्रद्धा पूर्वक पूर्व भगवान श्री हरि विष्णु का पंचोपचार पूजन करें। धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। श्री नारायण के चरणों में ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए केसर से तिलक करें।
अपने भाल, अपनी नाभि और कंठ पर केसर का तिलक अवश्य करें। भगवान श्री हरि के विष्णु अष्टोत्तर नामावली का तीन पाठ करें। तत्पश्चात 108 पीले पुष्प ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में अर्पित कर दें। तत्पश्चात किसी गरीब जरूरतमंद गरीब महिला को चने की दाल और गुड़ का दान दे दीजिए। प्रत्येक, प्रत्येक सोमवार को ये उपाय करें और नियमित करें। भगवान श्री हरि की कृपा से आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के। और सबसे पहले मेष राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। ग्रह गोचर उत्तम है, समय लाभ, सफलता और खुशी का संकेत दे रहे। साथ और पुरुषार्थ से व्यवसाय में वृद्धि होगी, धन लाभ होगा, यात्रा सफल रहेगी, मान सम्मान बढ़ेगा, भाई बंधुओं का सहयोग और कार्य सिद्धि में पूर्णता सहायक सिद्ध होगा। आज आपके आसपास के पड़ोस के संबंध सुधरेंगे। कार्य कुशलता की वजह से कारोबार में लाभ और नौकरी में उत्तम अवसर के साथ साथ धन प्राप्ति के अच्छे मौके मिलेंगे। नक्षत्र गणना युवाओं और विद्यार्थियों के लिए कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में उत्तम अवसर और लाभ का संकेत दे रहे हैं। कैरियर और एजुकेशन संबंधी परेशान का निवारण होगा। राजनीति का क्षेत्र, कामकाज का क्षेत्र, एजुकेशन का क्षेत्र अच्छे लाभ के संकेत दे रहा है। नौकरी के क्षेत्र में उन्नति के अच्छे अवसर मिलेंगे। क्या करें, थोड़ा सा अपने लिए समय निकालिए, स्व अवलोकन करिए, कहां आप गलत है, कहां आप सही है, तब आगे बढ़िएगा, सफलता ज्यादा मिलेगी। क्या ना करें, अपनों से झूठ ना बोले। शुभ अंक आठ, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में 60% लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। ओम क्राम क्रीम क्रम श भौमाय नमः, मंगलदेव के इस बीज मंत्र का जाप करना आज उत्तम रहेगा। आज 12 के 12 राशियों के लोग, सभी लोग जो मैं मंत्र बताऊंगा वो सूर्य उदय से ठीक 12 मिनट पहले जाप करेंगे तो उत्तम लाभ मिलेगा। कभी भी कर सकते हैं, लेकिन समय वो अच्छा रहता है। अब बात वृषभ राशि की करूंगा। छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। समय शुभ और अनुकूल है और समय अनुकूल फलों को देने में समर्थ भी है। पारिवारिक वातावरण सुखद रहेगा, कार्य में रुचि बढ़ेगी, साहस और पराक्रम से रुके हुए सभी कार्य बनेंगे। इच्छित धन लाभ होगा, ननियाल पक्ष से शुभ समाचार की प्राप्ति होगी, पारिवारिक सदस्यों का अच्छा सहयोग मिलेगा, कैरियर में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, देश विदेश से अच्छे कारोबारी संबंध और देश विदेश से शुभ समाचार भी मिलेंगे। युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। नक्षत्र गणना शुभ समाचारों का संकेत देगी। क्या करें, कार्यक्षेत्र में नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अवश्य करें, अच्छा लाभ मिलेगा। क्या ना करें, किसी का नाजायज नाजायज फायदा उठाने का प्रयास ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग सुनहरा, भाग्य आपके पक्ष में 75% लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। ओम द्राम द्रीम द्राम श शुक्राय नमः, शुक्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों से मधुर व्यवहार की प्राप्ति होगी। कामकाज कारोबार में अपनों का पूर्ण साथ मिलेगा। आर्थिक पक्ष में सुधरता आएगी, सामाजिक समन्वय अच्छा रहेगा और सामाजिक सेवाओं का अवसर भी मिलेगा।
कार्य पर अपना नियंत्रण रहेगा। सभा, सोसाइटी, गोष्ठी में जाने का मौका मिलेगा। सामाजिक कार्य में रुचि बढ़ेगी। घर परिवार के सहयोग से मन संतुष्ट रहेगा और नक्षत्र गणना अनुकूलता और लाभ का संकेत दे रही, बस थोड़ा सा भावनाओं में बहकर निर्णय नहीं ले तो अच्छा रहेगा। युवाओं के लिए, विद्यार्थियों के लिए नक्षत्र गणना अच्छा संकेत दे रही। कार्य क्षेत्र में सफल होंगे, कार्य में मन लगेगा, कार्य के प्रति लगन, मेहनत, परिश्रम का पूर्ण फल आपको मिलेगा। और नक्षत्र गणना अनुकूल होने के नाते परीक्षा, प्रतियोगिता, एजुकेशन और नौकरी के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेंगे। क्या करें, अपने दायरे के में रहकर कार्य करना उत्तम रहेगा। क्या ना करें, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। मिथुन राशि वालों, ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः, बुद्धदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले आज का उपाय। बहुत से लोगों ने कहा साहब मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, भाग दौड़ करते हैं, नौकरी करते हैं, कामकाज करते हैं, कारोबार करते हैं, लेकिन सुख और सौभाग्य से कोसों दूर है। क्या करें, वैवाहिक और पारिवारिक जीवन में कलह और परेशानी से पीछा ही नहीं छूटा है। हमेशा कलह और परेशानी ने हमें घेर लिया है, जीवन की कुंठा से बाहर नहीं आ पा रहे हैं, क्या उपाय करें। मित्रों, आज प्रातःकाल नित्य क्रम स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करिएगा। चंदन की धूप जलाए, शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए, नारायण को पीले रंग की पोशाक अर्पित करें और उनके चरणों में केसर का लेप करें। शुद्ध आसन पर बैठकर ओम जगत प्रियाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए एक सौ आठ पीले पुष्प नारायण को अर्पित करें। लगातार लगातार चालीस दिन करके देखेगा, परेशानी और कष्ट में छुटकारा जरूर आएगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव और चतुर्थ भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। समय प्रतिकूलता, परेशानी, कष्ट का संकेत दे रहा है। कार्य क्षेत्र में आज विघ्न है, बाधाएं हैं, उठापटक है, तनाव है, लीगल मामले हैं। संयम और धैर्य से काम नहीं किया तो परेशानी बढ़ेगी। लेन देन कार्य में रकम डूब सकती है, तथाकथित मित्रों से धोखा मिल सकता है, धन और समय का अपव्यय है। बहुत जरूरी है आज परिवार को साथ रखें, परिवार की सुने, परिवार की आवश्यकताओं पर ध्यान दें, अन्यथा पारिवारिक कलह की संभावना भी। और एक बात और ध्यान रखिएगा, वाद विवाद से, तर्क वितर्क से हानि उठानी पड़ेगी, इससे बचिएगा। नवीन योजनाएं असफल रहेगी, निवेश नहीं करें। अपनी वार्ता को गुप्त रखें तो बेहतर होगा। किसी बड़े व्यवसायिक सौदे में निवेश करना नुकसानदायक है। क्या करें, बहुत जरूरी आसपास के वातावरण के प्रति सचेत रहे और सोच समझ कर निर्णय लें। क्या ना करें, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में तीस परसेंट लाभ का संकेत है कर्क राशि वालों। ओम श्राम श्रीम श्राम स चंद्रमसे नमः, चंद्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि, तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। सितारों की चाल बहुत अनुकूल है, साहस और पराक्रम में बढ़ोतरी होगी।
सामाजिक दायरा अच्छा रहेगा, समाज में वर्चस्व बढ़ेगा। आत्मबल और मनोभिलाषों की पूर्ति के साथ साथ आज कार्य में साहस और सजगता दिखाने से लाभ मार्ग भी प्रशस्त होगा। कारोबारी अड़चने दूर होगी, नए व्यवसाय की योजना फलीभूत होगी। धार्मिक यात्राओं का योग भी है और उसमें लाभ भी है। नौकरी के क्षेत्र में मनोनुकूल स्थानांतरण और प्रमोशन की प्रबल संभावना नजर आ रही है युवाओं के लिए। आप युवा और उच्च शिक्षा में अध्ययन रखते हैं तो अच्छे परिणामों का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें, भूमि और वाहन संबंधी कोई निवेश करना चाहते तो पारिवारिक रजामंदी से करिएगा। क्या ना करें, अपनों की इच्छा का अनादर ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पचासी परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। ओम ह्राम ह्रीम ह्राम श सूर्याय नमः। सूर्यदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव और दूसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण कराए। नक्षत्र का इस बात का संकेत दे रही कि पारिवारिक, सामाजिक, घरेलू जिम्मेदारी को पूरा करने में आज पूर्णतः आप सक्षम रहे। चुनौतियों से नहीं घबराएंगे, चुनौतियों से डटकर मुकाबला करेंगे। सामाजिक समन्वय अच्छा रहेगा, परिवार का पूर्ण सहयोग मिलेगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी व्यवस्था में उत्तम अवसर के साथ साथ धन की प्राप्ति का योग भी है। आज बुजुर्गों की सलाह से आपका वर्चस्व बढ़ेगा, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। स्वजनों और मित्रों से मधुर व्यवहार बनाए रखने की वजह से हर क्षेत्र में आपको लाभ और सफलता मिलेगी। कारोबारी यात्रा में थोड़ी सी सावधानी बरती तो दिन अच्छा बीतेगा। आप कॉमर्स में है, बिजनेस स्टडी में है, आईआईटी में है, बीटेक में है, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में उच्च शिक्षा में अध्ययनरत है तो युवा और विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी। आर्थिक अवरोध को दूर करने में सफल होंगे। भाई बंधु से संबंध बनाने रखना उत्तम रहेगा। क्या करें, सामाजिक और धार्मिक कार्य में परिवार के साथ खड़े रहे। क्या ना करें, व्यर्थ के विवादों में ना पड़े। शुभ अंक एक, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः। बुधदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं तुला राशि। लगन भाव में चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करा। ग्रह गोचर उत्तम है, समय आपका साथ देगा। सब विवेक से कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर के साथ साथ शुभ कार्य संपन्न होंगे। आपके प्रभाव और कुशल व्यवहार से आपके साथी और उच्च अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। कार्यक्षेत्र में सफलता हासिल करेंगे। मानसिक स्थिति प्रसन्नतादायी और संतोष मिलेगा। अपने आप को सहज बना के रखें तो युवाओं के लिए कैरियर और कामकाज में उत्तम अवसर मिलेंगे। तनाव को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। कैरियर में सफलता मिलेगी, नौकरी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और व्यवसाय में धन लाभ के उत्तम अवसर है। क्या करें, कार्यक्षेत्र में नए प्रस्ताव सोच समझकर स्वीकार करें। क्या ना करें, किसी से ईर्ष्या और कुंठा ना पाले। शुभ अंक नौ, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि वालों। ओम द्राम द्रीम द्राम श शुक्राय नमः। शुक्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव और बारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। सितारों जल प्रतिकूलता और परेशानी का संकेत दे रही। सोच विचार कर कार्य करें।
भावनाओं में बहकर निर्णय नहीं ले। निजी रिश्तों के प्रति पवित्रता और पारदर्शिता रखें। रिश्तों में अपनों के साथ धोखा नहीं करें। धन के लेन देन में विशेष सावधानी बरतें और वाणी पर संयम रखें। बड़ों से बात करते समय, संवाद करते समय शैली की गरिमा, वाणी की गरिमा के साथ खिलवाड़ नहीं करें। आज किसी बनते हुए कार्य में रुकावट नजर आ रही है, परिवार में कलह की संभावना है, सरकार से परेशानी है और वाहन संबंधी मामलों में भी सावधानी का संकेत नजर आ रहा है, दुर्घटना हो सकती है। परिवार में किसी का स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। युवाओं को थोड़ा सा सावधानी चाहिए क्योंकि आज बनते हुए काम बिगड़ेंगे। धैर्य रखना बहुत जरूरी है और धैर्य से निर्णय लेंगे तो अच्छा रहेगा, अन्यथा थोड़ी सी परेशानी। क्या करें? कार्य क्षेत्र में स्थिर भाव से लगे रहे। क्या ना करें? शत्रु को कमजोर ना समझे। शुभ अंक दो, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत है। वृश्चिक राशि वालों, ओम क्राम क्रीम क्राम श भौमाय नमः। मंगलदेव की बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं धनुराशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव और ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। ग्रह की शुभता और अनुकूलता से शुभ कार्य संपन्न होंगे। सामाजिक सुयश बढ़ेगा, सामाजिक सर्कल अच्छा रहेगा, समाज में आपका वर्चस्व रहेगा और सामाजिक लोगों के साथ बैठने का मौका भी मिलेगा। प्रतिष्ठित और उच्च बड़े लोगों के साथ रिश्ते बनेंगे। पारिवारिक सदस्य मित्रों का भरपूर सहयोग मिलेगा। धार्मिक यात्रा सफल होगी, कारोबारी योजना सफल होगी, आर्थिक लाभ बढ़ेगा। ग्रह गोचर उत्तम फलों का संकेत दे रहे हैं। आज सफलता भी मिलेगी, अपनों का साथ भी मिलेगा। युवाओं और विद्यार्थियों को माता पिता की आज्ञाओं का पालन करें तो कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में लाभ और सफलता के उत्तम अवसर मिलेंगे। क्या करें? आत्मविश्वास से कार्य करें। क्या ना करें? व्यर्थ के विवादों में ना पड़े। शुभ अंक सात, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपकी पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है धनराशि वालों। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः। बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन रहे। बात करते हैं मकर राशि की, लेकिन उससे पहले आज का एक सुंदर उपाय। बहुत से मित्रों ने कहा पारिवारिक कलह से छुटकारा मिलने के लिए कोई अच्छा सा उपाय बता दीजिए। मित्रों साथियों, हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत अपनी पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और चंदन की धूप जलाइए। शुद्ध आसन पर बैठिए और मात्र 108 बार तुलसी की माला पर ओम जगत कर्तरे नमः, ओम जगत कर्तरे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करें। तत्पश्चात श्रद्धा अनुसार थोड़ा सा गुड़ गाय को अपने हाथ से खिला दीजिएगा। नियमित कुछ दिन करके देखिएगा, कलह से छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मकर राशि। दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें, सितारों की चाल अनुकूल है। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में आ रहे अनावश्यक विघ्न बाधाएं परेशानी में कम आएगी। व्यवसायिक समझौते लाभ पर साबित होंगे। सूझबूझ से हर कार्य में लाभ और सफलता और सफलतापूर्वक कार्य संपन्न भी होंगे। आर्थिक समस्या का समाधान मिलेगा, स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा, मन प्रसन्न रहेगा और शुभ विचारों का उदय होगा। आप युवा हैं, आज कैरियर और एजुकेशन के हिसाब से नक्षत्र गणना उत्तम फलों का संकेत दे रही। यदि आप नौकरी में हैं तो नई जिम्मेवारी के साथ साथ प्रमोशन हो सकता है, इंक्रीमेंट हो सकता है। नवीन कार्य में पूंजी लगाना चाहते हैं तब भी आपके लिए लाभप्रद रहेगा। क्या करें, थोड़ा सा अपनों से बड़ों से तालमेल बनाए रखना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, सामाजिक कार्य की उपेक्षा ना करें। शुभ रंग नौ, शुभ रंग बैंगनी, भाग्य आपके पास सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि। ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि। नवम भाव में चंद्रदेव और नवम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। ग्रह गोचर की सुविधा से सूर्य उदय से धीरे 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 आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, धन प्राप्ति के अवसर मिलेंगे, कामकाज कारोबार में उत्तम अवसर के साथ साथ संतुलन बना रहेगा। आपकी कार्यकुशलता, आपकी सकारात्मक सोच, आपका वाणी का संयम कार्य व्यवसाय में सुधार लाएगा। अधिकारी वर्ग का सहयोग प्राप्त होगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, भौतिक सुख साधन बढ़ने के मन प्रसन्न रहेगा। तकनीकी के क्षेत्र, खेल का क्षेत्र, फिल्म इंडस्ट्री का क्षेत्र, टूरिज्म का क्षेत्र युवाओं के लिए आज उत्तम लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। आप युवा और उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययनरत है, आप युवा है और उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययनरत हैं तो अपनी क्षमता दिखाने का मौका मिलेगा। सामाजिक सेवा में शामिल होंगे और अच्छा दिन बीतेगा। क्या करें, व्यवसाय विस्तार के लिए बहुत जरूरी प्रयास, मेहनत और संघर्ष। क्या ना करें, किसी का भी अहित ना करें। शुभ रंग पांच, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत कुंभ राशि वालों। ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप कुंभ राशि वालों के लिए आज उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव, अष्टम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण के समय प्रतिकूलता और परेशानी का संकेत है। आज पारिवारिक और वैवाहिक जीवन में मनमुटाव और कष्ट का संकेत नजर आ रहा है। अत्यधिक आत्मविश्वास से बचे। अहंकार और एटीट्यूड ये दोनों ही आपके लिए परेशानी का कारण, इसलिए नेगेटिव एटीट्यूड नहीं रखें। सरकारी मामलों में लापरवाही नहीं बरतें। अनैतिक कार्य से हानि का संकेत है, इससे दूर है। अनैतिक संबंध और अनैतिक कार्य के मान सम्मान की चिंता भी है। आज अपनों का असहयोग मन को परेशान करेगा। किसी प्रिय वस्तु की हानि का योग भी नजर और घर घर संबंधी परेशानी बढ़ेगी। सावधानी से काम करें। डरा नहीं ना हो, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। युवाओं के लिए बहुत जरूरी है व्यर्थ के प्रपंच से दूर रहना, मेहनत करना, परिश्रम करना, संघर्ष करना, लेकिन सहज भाव से, और जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं दे, अन्यथा परेशानी आ जाए। क्या करें तो संयमित होकर कार्य करें, क्या ना करें किसी बाहरी व्यक्ति की बातों में नहीं आए। शुभ अंक तीन, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में केवल चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः, बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमस्कार। प्रिय दर्शकों और मित्रों साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन। मित्रों साथियों, न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आप ही के पास रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी, मैंने कभी दबाव नहीं दिया। हाँ, आंकलन मेरा है और मेरे से कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।